ओएनजीसी क्यू दो रिजल्ट्स, ऑयल कंपनी का शानदार प्रदर्शन, नेट प्रॉफिट में एक सौ बयालीस दशमलव चार परसेंट की बढ़ोतरी। सितंबर 2023 तिमाही में oil and natural gas corporation limited का कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट एक सौ बयालीस दशमलव चार परसेंट की बढ़ोतरी के साथ सोलह हजार पाँच सौ तिरपन करोड़ रुपए रहा। ओएनजीसी ने एक्सचेंज फाइलिंग में बताया कि पिछले साल की इसी अवधि में कंपनी का नेट प्रॉफिट 6,830 करोड़ रुपए था। हालांकि संबंधित अवधि में कंपनी का रेवेन्यू 12.9 परसेंट गिरकर एक दशमलव चार छह करोड़ रुपए हो गया। सितंबर 2023 तिमाही में oil and natural gas corporation limited का कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट एक सौ बयालीस दशमलव चार परसेंट की बढ़ोतरी के साथ सोलह हजार पाँच सौ तिरपन करोड़ रुपए रहा। ओएनजीसी ने एक्सचेंज फाइलिंग में बताया कि पिछले साल की इसी अवधि में कंपनी का नेट प्रॉफिट 6,830 करोड़ रुपए था। हालांकि संबंधित अवधि में कंपनी का रेवेन्यू 12.9 परसेंट गिरकर एक दशमलव चार छह करोड़ रुपए हो गया। पिछले साल की इसी अवधि में यह आंकड़ा एक दशमलव छह आठ लाख करोड़ रुपए था। कंपनी के बोर्ड ने पाँच दशमलव सात पाँच रुपये प्रति शेयर के हिसाब से अंतरिम डिविडेंड का ऐलान किया है। डिविडेंड बांटने के लिए रिकॉर्ड डेट 21 नवंबर 2023 तय की गई है। वित्त वर्ष 2023 से 24 की दूसरी तिमाही में ओएनजीसी का कुल क्रूड प्रोडक्शन 2.1 परसेंट गिरकर बावन दशमलव चार नौ करोड़ मीट्रिक टन हो गया, जबकि वित्त वर्ष 2023 की दूसरी तिमाही में यह आंकड़ा तिरपन दशमलव छह शून्य मीट्रिक टन था। इस बीच सितंबर तिमाही में ओएनजीसी का नेचुरल गैस प्रोडक्शन 2.8 परसेंट घटकर 5.2 अरब क्यूबिक मीटर हो गया, जबकि पिछले साल यह आंकड़ा 5.35 अरब क्यूबिक मीटर था। कंपनी का कहना है कि प्रोडक्शन में गिरावट की मुख्य वजह कुछ मैच्योर्ड फील्ड्स और मार्जिनल फील्ड्स में गिरावट है। ओएनजीसी ने कहा कि इस गिरावट को रोकने के लिए कंपनी कुओं में नई ड्रिलिंग गतिविधियों को आगे बढ़ा रही है। भारत में कंपनी के ऑफशोर ईपी सेगमेंट का एबिट दस हजार तीन सौ अस्सी दशमलव एक पाँच करोड़ रुपए रहा, जबकि ऑनशोर एबिट दो हजार दो सौ पंद्रह दशमलव पाँच आठ करोड़ रुपए था। संबंधित अवधि में रिफाइनिंग और मार्केटिंग सेगमेंट के लिए ओएनजीसी का एबिट आठ हजार आठ सौ अस्सी दशमलव तीन सात करोड़ रुपए था, जबकि पिछले साल इस सेगमेंट में कंपनी को चार डॉट सात सौ अड़तालीस डॉट चवालीस का नुकसान हुआ था। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में कंपनी का शेयर एक दशमलव छह एक परसेंट की बढ़ोतरी के साथ एक सौ पंचानवे दशमलव सात पाँच रुपये पर बंद हुआ।